हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं आजिस्थान विधानसबा चुनाव के नजदीक आते ही सभी करमचारी हर्ताल पर चल रही है अन्वार को A.N.M. असोसियेशन ने भी अनिश्चित कालीन हर्ताल पर रहने का एलान कर दिया है A.N.M. असोसियेशन की मांग है 2018 में निकाली गई A.N.M. बदोक में बढ़ोतरी करना, काउंसिलिंग कर जल्दी भरती करना, न्यू पेंशन योजना को पुरानी पेंशन योजना में बदला जाए एडिशनल A.N.M. जैसे गयर नोटिफाइड बदनाम को समाप्त कर कैडर में समायोजित किया जाए वही उन्होंने ड्रेस कोड को बदलने के साथ हलके पिंक करने की मांग की है अपनी हरताल में सरकार से A.N.M. असोसियेशन दो-दो हाथ करने के मूड में है असोसियेशन वेतन विसंगती, दूर करने और केंद्र के बराबर वेतन किया जाने के साथ-साथ सम्विदा A&M को नियामित करने की मांग को पुर्जोर तरीके से रख रहा है बुद्वार की रोज बार्मेर जिला मुख्याले पर A&M असोसियेशन ने अपना जोरदा प्रदर्शन कर सरकार को सोचने पर मजबूर कर दिया है असोसियेशन ने जिला कलेक्टर और बार्मेर CMHO को ग्यापन सौप कर सरकार को उनकी मांग जल्द पूरी करने की मांग की है साथ ही उन्होंने मांग नहीं मानी जाने पर अनिश्चित कालीन हर्ताल की चेतार्मी दे दी है इस दोरान जिले की विभिन कजबों की ANM और LHV की सेक्डों महिलाएं उपस्थित रहे की जाए और पांच भी मांगें जो LHV है उसको BHS बनाए जाए और छटी मांगें कि नर्चम करमी उनको इस्ताई किया जाए और एडिशनल ना में उसको हटाया जाए और हमारा समय एक काइम किया जाए यो चौपिस गंटाई होता है ठीक है और पूरानी पेंसल वो लागू की जाए